काफी लोग तो दब के मर भी गये हैं पानी पीने का जो अप्शन है उनके पास अब यह है पानी कितनी ज्यादा यहां पे गंदगी है इसको रखते हैं इसी से कपड़ा दुलना खाना पीना जो भी करना हुआ अब यह देखे यह रहा यहां का टॉयलेट अब रास्ता देखे आप अब यह पूरा का पूरा घर धै गया है अब आको में आसो आजाएंगे अगर यह कंडीशन आप इस वक्त देख रहे होगे कि खाने के लिए कुछ भी नहीं है पीने के लिए कुछ भी नहीं है कप्ड़े नहीं है इनके पास अज़्ट नहीं है बिमारी में लोग जी है और बांगी जिसका मतलब है उबांगी रिवर से क्योंकि पांगी का नाम बड़ा यार उबांगी रिवर जो इनका है और लास्ट के तीन व्लॉग अगर आपने देखे होंगे यार कि मैं अभी इनके कैपिटल बांगी में हूं इस कंट्री को जितना आदा अगर आप दे दूरेनियम हो बटिन सबके बावजूत यहां पर कई इशूज हैं तो मेरी कोसिस यह होगी कि आप सबको एक पॉजिटिव और निगेटिव दोनों साइट जो इस कंट्री का है वो दिखाने की कोसिस करूँ अभी आज मैं आपको लेके चला हूँ एक स्पेशल इवेंट प तो लोकल पीपल के लिए खासकर इस अफरी का कॉंटने में सेंटर अफरिकन रिपॉब्लिक में तो चलिए देखते हैं जो भी मेरा एक्सपीरेंस होगा आपके से साथ शेयर जरू करूंगा यह रहा उनका ओफिस जहां पर मैं हूँ और यह रही अपनी वो सारी सिस्टर अ क्योंकि यह सब पूरा बारिस की वज़े से पूरा फ्लट आया था गाइस अब यह देखे है यह पूरा पूरा विलेज बाड यानि पानी से डूबा भरा पड़ा है दीरे दीरे तोड़ा सा दूप हुआ तो सूखना स्टार्ट हुआ है बट आप सोचे कि यहां पे देख रहा हूँ मेरे सामने इस वक्त अब सुचे इस घर में रहने वाले लोग का कैसे बाहर आएंगे जाएंगे खाना सुचो सब यह पर देखे इसी बाढ़ के बाजू में यही पर लोग खाना बेचना खाना पीना सब कुछ यही पर है एक साथ अब इन सब के बाजू जो इन सब प्लेसिस पर आने पर सबसे अच्छी चीज जो लगती ना यार वह है लोकल हॉस्पिटालिटी मतलब कहते हैं जो इनसान जितना डाउन टूर्थ होता है वह उतना खुस होता है वह उतना रिस्पेक्फुल होता है जब आप इन सब जगह पर आओगे ना आपको जो रिस्पेक्ट मिलती है ना यार वो अल्टिमेट है वह आपको सायथ आप साइवें स्टार होटल में भी बैठे होगे तो नहीं मिलेगा आप यह देखे बाइस आप मुझसे ही पहले उन्होंने ग्रीटिंग्स दिखाया अपने को तो कितनी अगर थोड़े बहुत देदेर मॉडन स्टाइल में भी लोगों ने बनाना स्टार्ट किया है प्रॉब्लम यह है यार की एजुकेशन सिस्टम काफी ज्यादा वीक है जिसकी वज़े से उन्हें नौलेज ही नहीं है कि कैसे अपने लिविंग स्टाइल को बेटर करना है वह सब चीजों के लिए ही अवेर्नेस का काम कर रही है वह एच है टीम कर रही है कि कैसे इनको एक बेटर लाइफ दिया जा सके गाई और वरना यार यह आईको कोई पड़ी नहीं है जैसे हैं उसी में रहना पसंद कर रहे हैं खाना-पीना वहीं खार हैं मेडिकल में कोई भी जैसे होते हैं अब आप पूरा पूरा घर दा पूरा डिमॉलेस हो गया बिस्तर वगएर सोचो यहीं पड़ा है काफी लोग तो दब के मर भी गया है सिस्टर लोगों ने बताया काफी प्रॉब्लम हुआ कंडिशन देखो गाइस पूरा कीचड़ है अड़कने को चलना है Central Africa जैसे मैंने आपको बताया कि जो rainforest zone की category में आता है पूरा गपूरा तो इस वज़े से काफी जादे आपको rainfall दिखाई देगा और उसी का एक यह हिस्सा जो भी आप हमारे सामने देख रहे हो पूरा पूरा flood situation पूरा इस गाहों में बना पड़ा हुआ है यह दिखे चोटे घर, पेड, पौदे, घास, ग्रीनरी सब कुछ एक जगा पर आप देख सकते हो गाईस बेस्ट चीज जो मैंने अभी तक सीखी ना अफ्रीका में वह है यह कि जब भी आप कहीं भी जाओ मुस्ली कोशिस करो अपनी तरफ से सबसे पहले ग्रीट करने की कई बार ऐसा होता है कि सामने वाला परसन आपको एक दूसरे पूंट अविव से देखता है पर जैसे यह आप उस बंदे को ग्रीट करते हो अब ऑटोमेटिक वह काफी जादा स्माइलिंग आपके तरफ बेह पूब प्यारे बच्चे अपने सेंडल अफरिकन रेबबलिक कंट्री के उनसे थोड़ा साम अपने आपको इंट्रडूस कराने की कोशिस कर रहे हैं और उनको यह एचसास दर लाने की एक कोशिश की हम आफी की तरह है हमेंएकसप्ट करिए और आप अपने इस आने की कोशिस की जा रही है कोई ने कोई help करके चाहिए वो खाना हो वो शल्टर हो दुबारा से बनाना बेसिक रिक्वाइमेंट्स को फुल्फिल करना रास्ता आप देखो कितना ज्यादा खराब है सिस्टर लोग गिर भी रही है काफी चलेंजिंग रास्ता है यह अब आप इसी संदाजा लगाओ कि क्या कंडिशन है इस वक्त इस बांगी चाहिए हम हाड़ली दस किलो मेटर भी नहीं ह खास कर यह पूरा फ्लड इलर्ट जोन एरिया है जहां पर अलरड़ी पूरा फ्लड आया हुआ है और घर तबाह हो गये हैं कई लोग मल्बे में दपके खतम हो गये हैं पानी नहीं है खाना नहीं है रिसोर्स नहीं है मेडिकल सिस्टम तो आप भोल जाओ तो कई लोग तो यहाँ पर खतम हो जा रहे हैं बट लोकल गवर्मेंट बोलती है कि हम कर रहे हैं बट असली बैक ग्राउंड और असली ग्राउंड लेवल पर जब आप आके चीज़ें चेक करते हो तो आप सब चीजें नदार लगती है वैसे भी सेंट्र अफ्रिकन रिपब्ली कंट्री को ब अब रास्ता देखे गईज आप इस प्लेस का हां हाँ है ओ माइग गट अब बोलोगे कि यह सब कॉमन है क्योंकि यह तो हिंड्या में भी होता है बागी देसों में भी तो ऐसा नहीं है गईज पॉइंट यह है कि उस चंडीशन पर अपैसे भी हम अपने आपको चेंज कैसे करते हैं अपने आपको दुबारा से ग्रो कैसे करते हैं वह इंपोर्टंत है और यहां पे आहता पर आपकों जरूर नजरा आएगा we have something to support the people now if they don't tell the truth and it is vanities of vanities that what we help to the pool and whatever we help the help should go to the right person yeah so we came to the visit the area and our women verified our federation women are here आपको दिखाने की कोसिस कर रहे हैं अब यह पूरा का पूरा घर इस विलेज में आप देखोगे एक यह सामने है एक इधर है पूरा का पूरा धैय गया है अब आप सुचिए कि कही लोगों को सुनने में आया है कि यहां पे नीचे दपके वो खतम भी हो गए क्योंकि उन्हें क्विक इमर्जेंसी सर्विस यानि मेडिकल एसिस्टेंट नहीं मिल पाया अन हेल्दी वर्स्ट कंट्री इन सब की लिस्ट अगर उठा के देखो को यह तो संटरल अफ्रिकन रिपब्लिक उसमें सब पर टॉप पर है मैंने फिर से बोला गाईज इसका मतलब यह नहीं कि मैं ऐसा बोल कि इस कंट्री को डिफे करके अपने इस कंट्री को इस शहर को इस बांगी कैपिटल को ज्यादा से ज्यादा डवलप और पीसफुल लाइफ जीने के लिए एक आगे काम करेगा नहीं का भी पानी या ड्रिंकेबल वाटर अगर आप चेक करोगे पूरे के पूरे इस बांगी में न कैपिटल में जो हैंड पंप एक जगह भी नज़र नहीं आए तो अब इससे अंदाजा लगाईए कि यह लोग पानी या पर कैसे पीते होंगे पानी पीने का जो अप्शन है उनके पास नहाने दोने का जो अप्शन है वह उनके पास यह आपके सामने दिख रहा है अब यही पानी इसको देखें यह रहा यहां का ट्वालेट यानि रेस्टरूम बोलो यह ट्वालेट बोलो बेसिकली अब देखो इन्होंने ऊपर एक लकड़ी रखा गड़ा किया और इसी को यूज करते है लाइफ काफी डिफिकल्ट है गाइस जितना इजी हम सोचते है ना उससे कहीं ज्याद लोग हैं जो आगे आगे प्रयास करते हैं जो भी यह वीडियो देख रहा है आपसे एक रिक्वेस्ट है जिस और नेशन की मैं बात कर रहा हूं नीचे डिस्क्रिप्चन में आपको डिटेल शेयर करूंगा जितना ज्यादा हो सकता है आप सब खुद से नहीं कर सकते हैं आ आपके सामने हैं अब यह देखिए एक कोई दूसरा घर है यह किसी मामा का यह राम का किचन अब यहां पर भी आप भर देखे गई सामने पूरा पानी भरा हुआ चारो तरफ कुछ बच्चों को आप देखोगे कि कपड़े हैं इनके पास कुछ के पास नहीं है दुनिया की सबसे गरीब रेस की लिस्ट में सेकेंड नमबर पर आता है अनहेल्दी कंट्री वर्स कंट्री और सेवेंटी परसेंट पॉपुलेशन जो इनकी है वह अंडर पुवर्टी यानि वन डॉलर पर डे से भी कम की अर्निंग पर पूरा देश चल रहा है बाप सुचों वह सारे के सारे डिपेंडेंट हैं कई लोग तो ऐसे हैं जिनके पा लिखाना हो पीना हो कपड़े हो घर ये शल्टर हो गया मेडिकल सिस्टम हो गया एजुकेशन उनको कैसे थोड़ा बहुत पढ़ाना लिखाना ये सारी चीजे अगर पॉसिबल ना हो इन लोगों के तरप से तो यहां के लाइव इस्टाइल आपको रोना जाएगा मैं इसा मिला उससे यह अपना गुजारा दिन बर्का करते हैं इंडिया में हमारे सोसाइटी है कि हम परिवार के साथ रहना पसंद करते हैं और हमारे पैरेंट्स हमारे माबाप हमारे बड़े भाई बेहन हमारी छोटे लोगों की जिम्मेदारी को खुद उढ़ाते हैं अफ्र से अरेंज करने हैं पड़ाई लिखाई खुद से करनी है अगर करना है तो बहुत ही रेर आपको देखने को मिलेगा खासकर जो पैरेंट्स अल्रेडी विल एडुकेटेड हैं वो थोड़ा बहुत अभी अपनी मेंटालिटी को चेंज करके दीरे-दीरे ग्रो करने की कोशि चीज़ हो रहे हैं सेफटी दीरे-दीरे इंप्रोव हो रही है आपको कि इन्वेसमेंट्स के चाप से बिजनेस के साथ से ट्रावलिंग के हिसाब से यहाँ göra गवर्मेंट को यह चीज़े समय आ रही हैं तो वह लोकल इस्टेबिलिटी इस कंट्री में कैसे स्टेबलिस किया जाए वह सारा कुछ ध्यान दिया जा रहा है इनकी गवर्मेंट की तरफ से तो यह एक चोड़ा सा विजिट था हमारा इस विलेज में जहां पर अल्रडी फ्ल करने की कोसिस कर रहे हैं अफ्रिका की यही सबसे वड़ी खासियत है जब इन बच्चों की स्माइल को देखोगे आप आपकी सारी टेंशन आ ऐसे ही भागने वाली है यह रही पानी की थरली और इस थरली में पानी जैसे अपने इंडिया में हम पाउच में पीते थे वह यह आप भी हर जगा आपको ऐसे देखने को मिलेगा जिसमें छोटे-छोटे बच्चे आपको सेल करते हुए नजर आएंगे और यह और यह यह सारी चीजे मिलेंगी यानि कहने को देश सबसे अमीर होना चाहिए यार बट है सबसे गरीब तो उसका रीजन यह है कि वह सही तरी के से उस कंट्री को डवलमेंट ना मिलना बट उन सब के बावजूत जो सबसे अची चीज मुझे लगी है आप देखिए हमारी जो साउथ इंडिन लेडीज है यानि यह एच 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 आई हैल्प हुमानिटी इंटरनाशनल कम्मुनिटी जो हैल्प कर रही है इन लोकल नहीं होता है यह रूटीन डेली रूटीन का एक हिस्सा है जहां पर एन सब लोगों को किसी ने किसी तरीके से यह और्गनाजेशन ने हेल्प करता है अब आप सोचिए कि अभी रिसेंड में काफी फ्लट वेगरे आया यहां पर बंगी में तो उस सिच्वेशन में कई में तो उन सब चीजों को सपोर्ट करने के लिए चाहे वो मेडिकल सिस्टम हो दवाईयां हो वो सारा कुछ दिया जाता है इस ओर्गनाजेशन के तरफ से काफी में एगिसो रख से दीबड़ 뒤 możemy करने कि भी एगरो कि योड़ से यहापाईयों प्लुच एलकाव ट्रेड़ करोकाश औ हमें एग मे राभी में सबावेरे. आख अगरो कि विए एतो एख से बावेशन के पाव जावाउन के दो ऒेकिकल लिए ओनने के यारा का सि आवक में और फिटोकम के दुटक टो में रार अभा कासावा, क्रॉस्ट, प्रॉस्ट, और उसके था स्वार शितने से दॉप्नुंट को अजय को अनुब से लिए लिए को एंपाब इन भाइ्ट में रावा दे भीटोन में गभरी उतले दोन प्रॉस्टरोफिड कासावा प्सेशलपनोड चेशवल का सेबनेश मी भी ठाप यज करने सेप्स हम रिकले का सामटनी का सीचें उम साथ. 19. में प्रोtwिर Pink bezशाई रिख प्रॉवल मांने ज्लित प्रॉवल यह एक चान्री हो को तो हुआ मुण Gloria DMI, those who are in the group, they make a small business, and they also, yeah, this is a business, this is a business, and this is also a business, and they also agriculture, so that is a leaf, you can cry to the women, it is a cassava leaf, and the women here in the culture, this is a special food, cassava leaves, and we know that in India, we never eat cassava leaves, here pumpkin leaves, Yeah, cassava leaves, and they make use, but we teach them, feed Central African, by Central Africans, by this small agriculture, that is a very good message, So guys, you can see this shop, you can see this shop, you can see this shop opening, as you can say, that it has been supported by the HHI organization, this small initiative, you can see for women empowerment, that you can see in the moment, that their slogan is that Central African Republic, local people, local people can help, and they are teaching this organization, and you can see that today, there is a shop opening, and all these moms are coming here, that they are supporting, they are purchasing, and they are buying goods, and this is something that we have told, that education system, and women's to teach them how to become entrepreneurs, how to become entrepreneurs, how to help us, how to grow our business, how to grow our business, that we have to grow our business, and how to grow our business, and how to grow our business, that the most important part is that the most important thing is that the most important thing is that the most important thing is that, that you are going to be independent, as you can make as a lifestyle, how to become more independent of your live style, in the Central African Republic, such as a country, that the Indian people, who are going to be in the same place, है गाइस सेल्यूट है इन लोगों को मेरी तरफ से और आई होग आप सब की तरफ से और दिस्ट्रिब्यूशन यानि इसमें और लड़ी इन्हें कैस देने के बजाए कोशिस यह की गई कि इनका एक एक काउंट लोकल ओपन करके उसमें कैस ट्रांसफर किया जाए जिसको यह डेली यूज़ कर सके और यह कैस भी इनको ऐसे ही नहीं दिया जा रहा है निन मक्सद इसका यह है कि कैस को यूज़ करके कोई न कोई चोटा सा एक स्मॉल स्केल का बिजनेस यानि कोई न कोई कोई काम अपने लिए ढूंड सके चाहे वो वेंडर सेलर का हो चोटी सी दुकान कोल के सामान बेशना हो सुबह से मैं आया हूँ यह आप और हालत मेरी खराब हो यह और अभी भी हमारा डिस्ट्रिबूशन का काम चालू है आप देख रहे हो प्रॉब्लम यह है कि लोग ज्यादा है और सामान कम बड़ ऐसा नहीं है हम कोशिस करेंगे जाता से ज्यादा हर एक उसकस को देने की कोशिस जो हमारी तरफ से हो सकता है बट यार अफ्रिका आप सब को पता है कैसा है यह संटल अफ्रिकां रेपपली की कंट्रिक की हालत क्या है आप रियालिटी इस वक्त मेरे सामने देख रहे होगा इस मतलब आंको इसमारी में लोग जी रहे हैं और मरने को बदहाल जिंदगी वाली जो कंडिशन होती ना वह आपको यहां पर लाइफ देखने को मिलेगा इस फैंबली की तरफ से यानि है की तरफ से इनको थोड़ा सा सपोर्ट मिले बेसिक कॉंसेप्ट यह है कि इनको किसी भी तरीके से वोमेन किया जाए लोगों को यह ट्रेनिंग दी जाने दी जा रही है यहां पर कि कैसे वह अपने लाइफ को ट्रैक पर ला सकें पैसा मागने सच्छा है कि वह खुद काम धूड़े काम धूड़ा कैसे जाए वह तक भी यहां पर सिखाया जा रहा है बट रियालिटी फिर भी आपके सामने है जो यह सेंटर अफ्रिकन रिपब्लिक है यह एक लेंड लॉग कंट्री है और आठ जार साल पूराना देश बॉड़र जो शेर करता है यह चाड से कैमरून से डिमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉंगो रिपब्लिक ऑफ कॉंगो और साउट सुडा यह सारे नेबरिंग कंट्रीज के बॉर्डर हैं जहां से आप ट्रावल करके इस कंट्री में आ सकते हो देखा जाए यार तो पूरा दो हजार बार से इस कंट्री में कॉंटिन्यू सिविल वार चला है फ्रांस ने पहले रूल किया था रूल करने के बाद जब इने इनके लोगों के हाथों में इनकी सत्ता दी गई तब भी कई डेर सारे सिविल वार हुए जिसकी वज़े से अने स्टिबिल्टी जो है वो कॉंटिन्यू बनी रही एक वन अप दो मोस्ट रीजन है कि इस कंट्री में आर काफे जादा कॉन्फिक्ट होता है मतलब इन्टी टेरिजम ग्रोप यह सारे काफे जादा अक्टिव थे अभी लास्ट के दो साल से दीरे-दीरे कंट्री में स्टिबिल्टी आने की कोशिस की है जब से इनके यह जो न्यू प्रेसिडेंट है उनकी तरफ से बाकी देश में अगर आप देखोगे हर जगह लोग हैं वह अच्छे हैं नो डाउट कहीं कहीं पे कुछ जगह पे आप जब ट्रावल करोगे तो तोड़ास आपको रिस्की लगेगा पॉजिटिव साइट अगर इसी देश का आपको देखना है ना तो यार सेंटल अफ्रिकन रिपब्लिक एक ऐशा देश है जहां पे 600 बटरफ्ल इसका मतलब यह हुआ कि यहां पे आप बहुत ही इन्वायर्मेंट फ्रेंडली नेचर के साथ आप अपनी लाइव इस्टाइल को जी सकते हो एग्रिकल्चर इनके पास सबसे बड़ा रिसोर्स है जिसको यह चाहें तो यूज करके पता नहीं क्या से क्या कर सकते हैं यार ज कर रहा है काम कर रहा है नहीं कर रहा है वो तो पॉलिटिकल इशू होगा यार बट मेरा जो अबजर्वेशन है कि गाउं में जब आप जाओगे इंटियर प्रेस पर जाओगे तो अभी भी कंट्री में डवलमेंट कुछ भी नहीं आप बांगी देखिए जो इनका मेन इसके बाद अगली कंट्री जहां पर मैं जाओंगा है होफफुली चार्ट वह भी रिचस कंट्री के लिश्ट में आता है बट इन सब के बावजूद यार यहीं पर सबस्यादा गरीबी आपको देखने को मिलें मतलब अगर बेसिक रिक्वाइमेंट्स की बात की जाए जो रहना खाना पानी एलेक्टिसिटी और मेडिकल सिस्टम एजुकेशन सिस्टम वह सारी की सारी यहां पर आपको नधारत मिलेंगे यार बट तोड़ा दीरे-दीरे करके यहां पर डवलप करने की कोशिस की जा रही है इस तरह के और्गनाजेशन आगे आ रहे हैं जो इन लो message एक inspiration है बाकी अपने अधर अफ्रिकन लोगों के लिए हम एशन कमुनिटी का भी काफी दुबदबा है इन कंट्री में अगर आप देखोगे अपने इंडियन लोग भी हैं जो इस बांगी में काफी अच्छा बिजनेस कर रहे हैं थोड़ा सा उनको भी challenges काफी face करने hopefully देरे देरी कंट्री स्टेबल होगी यहां के लोगों को अच्छा कासा development मिलेगा infrastructure हो एजुकेशन हो medical system हो और basic need खास कर यार water पीने का पानी यहां पर साफ नहीं है खाने की बहुत दूर की बात खाने में भी मुसली आप देखोगे Central African Republic agriculture में काफी जादा आगे है अगर यह चाहें तो मेज मुसली जो मकई होती है वह सबस्यादा यह ग्रो करते हैं कसावा जो कि इनका दूसरा सबसे staple food है वह यहां पर ग्रो किया आता है बनाना यह भी एक plantation जिसको बोलते हैं राव बनाना उसको यह यूश करते हैं तो और कई लोगों मुझे बताए कि agriculture इनका यहा जाए बट आई तिंग एक अची अप्रोच होगी गोर्मेंट से अच्छा आपको support मिलता है और आप coordinate करते हो तो आप काफी कुछ इस country में आक्याप कर सकते हो हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ हम से अवश कर दो आप 낮 प्रूँ irgendwas हुआ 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 है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मतलब खुश याली देखें इनके चेहरों पर कुछ लोग मायूस हुए हैं कुछ लोग खुश हुए हैं मायूस इसलिए क्योंकि उन्हें नहीं मिला उसका रीजन यह कि उनका जो टर्न है वो नेक्स्ट पार आएगा बट कुछ लोग खुश इसलिए कि आज थोड़ा सा सपोर्ट एक मोटिवेशन उनके लाइफ में कैसे दिया जा सके वह यहां से किया गया और उनके चेहरे आपको सब्सक्राइब करना और आप तक रियल दिखाना यह मकसक था काफी ब्लेश्ट फिल कर रहा हूं इस जगह पे आके एक जो पॉजिटिव वाइप होती है हम लड़ाई लड़ रहे होते हैं अपनी जिंदगी से बट उसमें हार ना मानना जो मेरा एक मकसद हमेशा तरह आपनी ही चाहिए कि एक्रॉस अफ्रीका ओल फिप्टी फॉर कंट्रीज कानारा मैं दे रहा हूं आप सबको उसका रियल स्वरूप आप इस जर्नी में इस सें आपने को मेलेगा कि आप देखिए कि आपने को में आपने को में देखिए